42 नंबर जो चैप्टर है हमारा उसका नाम है rasvisheshvigyaniya अध्याय, द्विचत्वारिंश अध्याय है जो हमारा। इसमें आप तीन नंबर जो श्लोक है इसमें देखिए, आकाश पवन दहन तोय भूमिषु, यानी महाभूतों की उत्पत्ति का सही क्रम है। एक्चुअली ये हम याद भी इसी तरीके से करते हैं ना महाभूतों को। सबसे पहले आकाश आता है, पवन यानी हमारी वायु, फिर दहन का मतलब अग्नि, फिर तोय यानी जल, और फिर भूमि आती है। तो इसी तरीके से क्या होते हैं, इसी तरीके से उत्पत्ति होती है इनकी। यथा संख्यम एक एकोत्तरम परिवृद्ध्या, यानी जो गुण है इनके परि परिवृद्ध्या, एक से आगे एक एक गुण बढ़ते रहते हैं। जैसे कि शब्द स्पर्श रूप रस गंध तन्मान आप्यो रसा, यानी अब क्या होता है जो हमारा, आप हिंदी में देखिए तीन नंबर श्लोक की सेकंड लाइन में, आकाश में शब्द गुण होता है हमें पता है, वायु में शब्द और स्पर्श ये दोनों गुण होते हैं। हमने क्या बात की कि उत्पत्ति का क्रम हमने पढ़ लिया, पहले आकाश, फिर हमारी वायु, फिर अग्नि, फिर जल, फिर पृथ्वी, इस तरीके से। फिर उसके बाद क्या होता है, जो हमारा आकाश है, आकाश में शब्द गुण होता है। वायु क्या करेगी, वायु का स्पेसिफिक जो गुण है वो स्पर्श है, लेकिन आकाश का शब्द गुण भी उसमें प्रेजेंट है। तो एक एक में क्या होता है, गुणों की वृद्धि होती रहती है। फिर नेक्स्ट देखिए अग्नि आएगी, अग्नि का मेन तो गुण रूप ही है, लेकिन उसमें शब्द और स्पर्श दोनों होते हैं। इसी तरीके से जो जल है उसमें शब्द, स्पर्श, रूप और रस होते हैं। पृथ्वी में शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये पांचों विद्यमान होते हैं, ठीक है। फिर हमारा जो ये चार नंबर श्लोक है इसमें बताया गया है कि जो हमारे महाभूत हैं, कौन से, मतलब कौन से रस से कौन से महाभूत की उत्पत्ति हुई है, या कौन से रस में कौन सा महाभूत हमारे प्रेजेंट होता है, इस तरीके से। तो ये हमने जो है वो आपको चरक संहिता में भी फर्स्ट चैप्टर में आपको पढ़ाया था, चाहो तो आप फिर से यहाँ लिख लीजिए। पहले हम कैसे याद करते हैं अपने रसों को, जहाँ पे भी आपको स्पेस मिले आप लिख सकते हैं। मधुर को एम से डिनोट कर लेना, फिर अमल को ए से, फिर लवण एल, फिर कटु के, तिक्त को टी से और कषाय को के और एस लिख देना। तो मधुर, अमल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, इस तरीके से हम अपने जो रस हैं वो पढ़ते हैं। तो मधुर में हमारा होता है पी जे, पी और जे लिख लीजिए एम के आगे। पी मतलब पृथ्वी, जे फॉर जल। तो मधुर रस में हमारे कौन से महाभूत हैं, पृथ्वी और जल है। फिर आता है अम्ल, अम्ल में हमारा होता है पी ए मतलब पृथ्वी और अग्नि। नेक्स्ट हमारा होता है लवण, लवण में हमारा होता है ए और जे, पी जे पा ए जे। अब ए जे का मतलब अग्नि और जल। फिर हमारा है कटु, कटु में होता है वी और ए मतलब वात यानी वायु और अग्नि।
फिर नेक्स्ट है हमारा तिक्त। तिक्त में होता है वैक, वी ए के, वी का मतलब वायु है, ए और के का मतलब यहाँ पे आकाश से डिनोट करते हैं हम, ठीक है। हमारा वात और आकाश यानी वायु और आकाश होते हैं। फिर आता है कषाय में होता है पीवी यानी पृथ्वी और वायु। तो हम इसकी ट्रिक कैसे याद करें, हमें रस याद है मधुर अम्ल लवण कटु तिक्त कषाय, इसी सीक्वेंस में पढ़ते हैं। उनमें महाभूत क्या है, दो दो पेयर में हम याद करेंगे, पीजे पा, एजे वा, वैक पीवी। I repeat, PJ पा यानी मधुर में पीजे है, फिर अम्ल में पा है तो पीजे पा। फिर लवण और कटु की अगर हम बात करें एजे वा यानी अग्नि जल और अग्नि और वायु। फिर तिक्त कषाय में वैक पीवी, ठीक है। सिक्स नंबर जो श्लोक है इसका, इसमें देखिए बोलते हैं कि जो केचिद आहुर अग्नि सौम्यत्वात् जगतो, यानी कुछ आचार्य बोलते हैं कि जो जगत है वो अग्नि या सौम्य होता है। रस द्विविधा, इसी प्रकार से रस भी दो होते हैं, सौम्य और आग्नेय। अब क्या होते हैं, तत्र मधुर तिक्त कषाया सौम्य को हाईलाइट कर लीजिए, जो हमारे मधुर हैं, तिक्त हैं, कषाय, ये तीन रस होते हैं सौम्य, और कटु अम्ल लवण होते हैं आग्नेय। हमें वैसे भी पता है पित्त का शमन करने वाले कौन से तीन रस हैं, मधुर तिक्त कषाय। जब ये पित्त का शमन कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये सौम्य होंगे तभी शमन कर रहे हैं। और कटु अम्ल और लवण ये पित्त को बढ़ाने वाले हैं, बढ़ाएंगे तो मतलब आग्नेय गुण है इनका। फिर ये बोलते हैं तत्र मधुर अम्ल लवणा स्निग्धा गुरुवश्च, यानी मधुर अम्ल लवण ये पहले के जो तीन है ये स्निग्ध होते हैं और गुरु होते हैं। कटु तिक्त कषाय ये रुक्ष हैं तीनों रस, और ये क्या होते हैं, लघु होते हैं। सौम्या शीत आग्नेयश्च उष्णा, यानी सौम्य का मतलब शीत है, आग्नेय का मतलब उष्ण होता है। फिर यहाँ पे सात नंबर जो श्लोक है इसमें वात के बताए गए हैं कि गुण कौन कौन से हैं। देखिए फर्स्ट लाइन में मिड में तस्य समान योनि कषायो रस, यानी वात की सेम योनि वाला रस कौन सा होता है, कषाय, यानी उत्पत्ति जो होती है एक तरीके से, यानी इन्हीं गुणों वाला हमारा कषाय रस होता है। नेक्स्ट आ जाइए आठ नंबर जो श्लोक है उसमें हमें इसके गुण तो पता ही है सभी को, वात पित्त कफ के, तो इनके गुणों पर इतना नहीं, उष्ण तीक्ष्ण ये पता है। मिड में देखिए तस्य समान योनि कटुको रस है, पित्त के समान योनि जो रस है वो कौन है, कटु को बोला गया है। फिर नाइन नंबर में कफ के गुणों के बारे में तस्य समान योनि मधुर रस है, यानी जो वात है उसका समान योनि रस है हमारा कषाय, पित्त का है कटु, और जो कफ है उसका होता है हमारा मधुर रस। दस नंबर श्लोक की हिंदी में देखिए कफ का दूसरे अन्य योनि कटु रस है। यहाँ पे आप हाईलाइट कर लीजिए इस पॉइंट को कि अगर हम बात करें कफ का दूसरा अन्य योनि आपसे रस पूछे तो कटु रस है।
विरुद्ध गुण होने वाला होता है इससे, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वो ये सभी रसों के बारे में, सभी रक्ष-, जो रस हैं उनके लक्षणों की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है इसमें से भी क्वेश्चन। तो ग्यारह नंबर जो श्लोक है उसमें फर्स्ट लाइन में देखिए, तत्र य परितोषणम उत्पाद्यति प्रलाद्यति को हाईलाइट कर लीजिए, आह्लादन जो करने वाला होता है। फिर उसके बाद तर्प्यति जीव्यति और मुख लेपम, जीव्यति और मुख लेपम को हाईलाइट कर लीजिए, यानी जो आह्लादन कर रहा है, प्रसन्न कर रहा है आपके मन को, जीवनीय शक्ति यानी प्राणों का धारण कराने वाला, मुख में लेप जैसा प्रतीत जो हो रहा है और कफ को जो बढ़ा रहा है, श्लेष्माणम च अभिवर्धिति, उसको मधुर रस बोलते हैं। तो यहाँ तक मधुर रस के बारे में बताया गया। फिर दो नंबर आप लगा लीजिए, यो जो लिखा है सेकंड लाइन में यो के आगे, तो यानी दूसरा रस अब यहाँ से बता रहे हैं, दंत हर्षम उत्पाद्यति मुखास्रावम जन्यति। खट्टी चीजों से दांत ऐसे होते हैं ना, खर दंत हर्ष होता है, तो दंत हर्ष जिससे हो और मुख स्रावम जन्यति, मुख से लाला श्राव होता है खट्टी चीजें जब खाते हैं, तो अम्ल रस के बारे में ये बोला गया है। फिर थर्ड लाइन में देखिए तृतीय रस के बारे में बोला गया, भक्तम रुचि उत्पाद्यति कफ प्रसेकम। भक्त जो खाना है उसमें रुचि को बनाने वाला होता है, कोई चीज नमकीन ना हो, अच्छा नमक ना हो तो मन भी नहीं करता खाने का, तो जो भोजन है उसमें रुचि करने वाला कौन सा रस है, हमारा लवण होता है, और कफ का प्रसेक कराने वाला। थर्ड की लास्ट लाइन में देखिए यो जीवा अग्र बाध्यते को हाईलाइट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जीवा अग्र को बांधने वाला, यानी एकदम से जो है वो जीवा के अग्र भाग में झंझनाहट जिससे होती है, जैसे अगर कोई मिर्ची अगर आप एकदम खा लो तो जीवा के अग्र भाग में एकदम लगेगी ना, तो जीवा अग्र बाध्यते किसको बोला गया है, और सिर से नासिका आदि से स्राव हो रहा है तो वो कटु रस के बारे में बोला गया है। फिर फोर्थ लाइन में देखिए मिड से थोड़ा आगे की तरफ, यो गले चोषम उत्पाद्यति, मुख वैषद्यम को हाईलाइट कर लीजिए, मुख वैषद्यम जन्यति भक्तम रुचि चपाद्यति, यानी मुख में तो विशुद्धता उत्पन्न करेगा, मतलब आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन आपकी खाने में रुचि को बढ़ा देगा। ऐसा रस कौन सा होता है, तिक्त रस, कड़वा जो होता है, ठीक है। यानी जैसे नीम है, तिक्त रस में आती है, तो नीम, नीम तो किसी को अच्छी नहीं लगती होगी ना, कड़वी लगती है, तो वो आपकी मुख विशुद्धता करने वाली है, लेकिन आपकी खाने में रुचि को बढ़ाने वाली होती है, तो वो तिक्त रस है। फिर जो है वो हमारी फिफ्थ लाइन में वक्त्रम परिशोष्यति को हाईलाइट कर लीजिए, मुख है जो उसको सुखाने वाला होता है। जीवा स्तंभ्यति, जीवा का स्तंभन कर देता है। कंठम बंधनाति हृदयम कर्षति पीड़यति को हाईलाइट कर लीजिए। कषाय रस, कषाय रस वैसे भी स्तंभन करने वाला होता है, तो हृदय का कर्षण कर रहा है, पीड़न कर रहा है, जीवा का स्तंभन कर रहा है, वक्त्र का शोधन कर रहा है, तो ये हमारा कषाय रस के बारे में बोला गया है।
I repeat, जो आपको ग्यारह नंबर श्लोक से याद क्या रखना है, सबसे पहले बोला गया है जो प्रहलादन करता है, जीवनीय है, मुख लेपश्च है, वो मधुर रस है। जो दंत हर्ष कर रहा है, मुख से स्राव करा रहा है, वो हमारा अम्ल है। जो खाने में रुचि को बढ़ा रहा है आपके भक्तम रुचि, तो वो कफ प्रसेक कर रहा है, वो हमारा लवण रस है। जीवा अग्र बाधित, जीवा के जो फर्स्ट पार्ट है अग्र भाग, उसमें थोड़ा सा झंझनाहट या बाधन करने का काम कर रहे हैं हमारा कटु रस। जो मुख विशदता कर रहा है लेकिन भक्तम रुचि अच्छा अपाद्यति, वो तिक्त रस है। जो वक्त्र का परिशोषण कर रहा है, जीवा स्तंभ्यति हृदयम कर्ष्यति पीड़यति स, उसको कषाय बोला गया है। अब एक एक रस की इन्होंने एक्सप्लेनेशन दी, ये तो एक छोटे से लक्षण बोल दिए सभी रसों के कि ऐसा मधुर रस होता है, ऐसा जो है वो लवण अम्ल, इस तरीके सबके छोटे छोटे फॉर्म में लक्षण बोल दिए। अब एक को अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो सबसे पहले बारह नंबर श्लोक में मधुर रस के बारे में देखिए क्या बोला है, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, इन यानी जो सभी धातु उनको बढ़ा रहा है। सेकंड लाइन में वर्ड है, थर्ड वर्ड देखिए, बलकृत संधान है, यानी ये क्या कर रहा है, बल कारक होता है और संधान कृत है, जोड़ने वाला होता है, संधान करता है, तो बलकृत और संधान, इसको हाईलाइट कर लीजिए। इसी लाइन में लास्ट में षटपथ पिपलिका अभिनिविष्टम, यानी जो पिपलिकाएं आदि होती हैं, चींटियां होती हैं, भ्रमर आदि, इनको भी प्रिय है, इनको भी अच्छा लगता है मीठा। थर्ड लाइन में देखिए बलकृत संधान के नीचे षड इंद्रिय प्रसादन, षड इंद्रियों का प्रसादन करने वाला बोला है इसको। और कृमि कफ कर है, कृमि, कृमि भी मधुर रस पे आते हैं, तो कृमि और कफ को करने वाला होता है। आपने मधुर रस के बारे में ये अब तीन चीजें याद रखनी है। बल और सबसे पहले तो सभी धातुओं को बढ़ा रहा है, बल कर देने वाला है, संधान करने वाला, पिपलियों आदि को भी प्रिय होता है, षड इंद्रियों का प्रसादन कर रहा है। अगर कोई मधुर रस का ज्यादा सेवन करे तो उसके लिए अब ये थर्ड लाइन के लास्ट में रोग बताए गए हैं कि क्या-क्या हो सकते हैं। तो फोर्थ लाइन में देखिए कास श्वास लिखा है, इसको हाईलाइट कर लीजिए इन दो को, कास श्वास आदि रोग हो जाएंगे। फिर अर्बुद, श्लीपद, वस्ती, ये सब भी हैं, ये नहीं हमें देखने। नेक्स्ट है तेरह नंबर श्लोक में फर्स्ट लाइन में मिड से थोड़ा आगे देखिए कोष्ठ विदाही बही शीतश्च को हाईलाइट कर लीजिए। बहुत बार पूछा जाता है अम्ल रस के बारे में कि ऐसा कौन सा रस है जो बही तो शीतश्च है, मतलब ऐसा लगेगा आपको कि शीतल है लेकिन कोष्ठ में दाह कर रहा है, अंदर जाके शरीर में दाह करेगा, बाहर से ऐसे शीत प्रतीत होगा, तो वो अम्ल रस होता है। कोष्ठ विदाही बही शीतश्च। लास्ट वर्ड प्रायो हृदय चेती को हाईलाइट कर लीजिए, प्राय हृदय बोला गया हमारे अम्ल रस को। अगर इसका कोई ज्यादा यूज करे तो हिंदी की आप फोर्थ लाइन देखिए, हिंदी में इसको देख लीजिए, फोर्थ लाइन में लास्ट में क्षत, दग्ध, अस्थि भग्न आदि इनको पकाने वाला काम ऐसा करता है। लवण रस के बारे में अब देखिए फोर्टीन नंबर श्लोक में।
लास्ट जो दो वर्ड हैं, सर्वरस प्रत्यानिको मार्ग विशोधन। सर्वरस प्रत्यानिको जो सभी रस हैं हमारे, उनका क्या करता है, प्रत्यानिक है, उनका विरोधी है, दबाने वाला होता है सभी रसों को। तो लवण रस के बारे में बोला जाता है सर्वरस प्रत्यानिको। मार्ग विशोधन है सर्व शरीर अवयव मार्दव करस चेती। ये तीन वर्ड हाईलाइट कर लीजिए, सर्वरस प्रत्यानिक, मार्ग विशोधन करता है और सभी शरीर के जो भी अंग है उनको मृदुता या क्लेदता करने का काम करता है। अगर इसका ज्यादा यूज करोगे तो थर्ड लाइन में फर्स्ट वर्ड है पुंसोपघातिन, पुंसत्व है जो उसका नाश करने वाला होता है, ठीक है। फिर उसके बाद कटु रस के बारे में फर्स्ट में लास्ट में देखिए फर्स्ट लाइन में संधि बंधन विच्छेदिनो, जो संधि बंधन है उनको ढीला करता है कटु रस। और फिर उसके आगे स्तन्य शुक्र मेदसाम उपहंतश्चेति, जो हमारा स्तन्य है, वीर्य यानी शुक्र है या मेद है, इनका नाश करने वाला होता है कटु रस। नेक्स्ट हमारा आता है तिक्त रस के बारे में। नेक्स्ट पेज पे क्या गया है सिक्सटीन नंबर श्लोक में, जो तिक्त है वो छेदनो बोला है। फिर देखिए ज्वर प्रशमनम स्तन्य शोधनों को हाईलाइट कर लीजिए इस फर्स्ट लाइन में ही। ज्वर का शमन करता है तिक्त रस और स्तन्य शोधन। आपसे पूछेंगे स्तन्य शोधन रस कौन सा है, तो तिक्त रस है। और स्तन्य शोधनों के जस्ट नीचे देखिए अगर इसका ज्यादा सेवन करेंगे मन्या स्तंभ आक्षेपक अर्दित को हाईलाइट कर लीजिए, मन्या स्तंभ कर देगा, आक्षेपक और अर्दित इन रोगों को करने वाला होता है। फिर आता है हमारा कषाय रस। कषाय रस हमारा फर्स्ट लाइन में संग्राहको रोपण स्तंभन को हाईलाइट कर लीजिए। संग्राही है, रोकेगा, रोपण करेगा, स्तंभन करेगा, शोषण करेगा। इसके जस्ट नीचे देखिए रोपण के कि अगर ये ज्यादा यूज करे तो क्या होगा, हृत पीड़ा, आशय शोष, उदर आधमान, वाक ग्रह, मन्या स्तंभ इसमें भी आया है, गात्र सफूरण, चुमचुमायनम, ठीक है। तो अब हम क्या है, ये जो सतारह नंबर हमने श्लोक तक पढ़ा, हम इसको दोबारा रिपीट करते हैं जो आपको याद रखना है ताकि किसी का छूट ना जाए। जो हाईलाइटेड पॉइंट है वही हम आपको बोलेंगे अब बारह नंबर श्लोक से। मधुर रस में आपको याद रखना है कि जो सभी धातुएं उनको बढ़ा रहा है, बलकृत संधान है, षटपद पिपलिका को भी अच्छा लगता है, षड इंद्रिय प्रसादन है, ज्यादा यूज करोगे तो कास श्वास अर्बुद आदि रोग हो जाएंगे। फिर अम्ल रस के बारे में, कोष्ठ में तो विदाह कर रहा है लेकिन बाहरी रूप से शीतल होता है, प्राय हृदय है। बाकी जो है वो ज्यादा यूज करेंगे तो क्षत दग्ध ये सब हो रहा है, पका देता है उनको। लवण रस की बात करें तो सर्व रस प्रत्यानी को मार्ग का शोधन करता है, सभी अंगों को मृदु बनाता है, ज्यादा यूज करो तो पुंसत्व उपघाती है। इसी तरीके से कटु रस हमारा संधि बंधनों का विच्छेदन यानी ढीला करता है और हमारे स्तन्य है, शुक्र है जो और मेद है उनको उपहंता। फिर उसके बाद जो तिक्त रस है उसके बारे में बोला गया है छेदन है, ज्वर का शमन कर रहा है, स्तन्य का शोधन कर रहा है। बाकी अगर ज्यादा यूज करो तो मन्या स्तंभ, आक्षेपक, अर्दित आदि करता है। कषाय रस संग्राही है, रोपण स्तंभन है, ज्यादा यूज करो तो हृदय पीड़ा, आशय शोष, उदर आधमान, वाक ग्रह और मन्या स्तंभ।
मन्या स्तंभ जो हमारा है वो हमारा तिक्त और कषाय दोनों के ज्यादा सेवन की वजह से हो रहा है, ठीक है। फिर इसमें हमारा आता है चौबीस नंबर श्लोक इस चैप्टर में आप देखिए, यहाँ पे बताए गए हैं छह रसों के संयोग, जो रस है वो तिरसठ बोला है, सिक्सटी थ्री रसों के संयोग को कितना बोला गया है, सिक्सटी थ्री होते हैं रसों के संयोग। तो आप चाहो तो ये जो साइड में जगह बची हुई है वहां पे लिख लीजिए एक एक रस, एक एक रस इज इक्वल टू छह होते हैं, हमें पता ही है। एक एक रस अलग अलग सभी रसों को देखो, मधुर, अमल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, तो छह पे छह चीजें बन गई हमारी। दो दो रस के अगर आप पेयर बनाओ तो पंद्रह पेयर बनते हैं, तो दो दो रस इज इक्वल टू फिफ्टीन। तीन तीन रस के बनाते हो पेयर तो बीस पेयर बनते हैं, तीन तीन रस इज इक्वल टू बीस। चार चार रस के बनते हैं पंद्रह, फिफ्टीन। पांच पांच रसों के पेयर बनते हैं छह, और छह छह के एक ही पेयर बनेगा, छहों को इकट्ठा लोगे तो एक ही पेयर बनेगा ना। I repeat, जो एक एक रस हैं उनसे तो आपके पास छह चीजें आ रही हैं। दो दो रसों के अगर पेयर बनाते हो तो फिफ्टीन, तीन तीन के बनाते हो तो बीस, चार चार के बनाते हैं तो पंद्रह, पांच पांच के बना रहे हैं तो छह, और छह छह के बना रहे हैं तो एक। देखिए एक सीक्वेंस देखिए इसमें, पहले छह पेयर हैं, फिर पंद्रह है, फिर बीस है, फिर से वही पंद्रह, छह और एक, तो एक एक रस इस तरीके से आपको याद रखना है इसमें। अब वो संयोग आपसे पूछेंगे नहीं कि दो दो वाले कौन से पंद्रह हैं, इस तरीके से आपसे सिर्फ पूछेंगे रसों के संयोग होते हैं, तो संयोग कितने हमारे सिक्सटी थ्री होते हैं, यहाँ पे बताए गए हैं। रसों के संयोग हैं तिरसठ, और वो कैसे होते हैं, एक एक रस के छह हैं, दो दो के पंद्रह, तीन तीन के बीस, चार चार के पंद्रह, पांच पांच के छह और छह छह के आठ। तो ये हमारा जो चैप्टर है ये कंप्लीट होता है, फोर्टी टू नंबर चैप्टर।